Many congratulations to IUML. 75 साल IUML ने अपनी यात्रा के पूरे किए, उसकी ढेरों शुभकामनाएं और बधाई देता हूं। आपके साथ मैं गुजरात से चलकर ये कहने के लिए आया हूं कि गुजरात भी केवल मोदी का नहीं, गुजरात से कोई मेवाणी भी है। और ये लड़ाई भारत के संविधान को बचाने की लड़ाई है। ये लड़ाई कोई हिंदू मुस्लिम की लड़ाई नहीं है। ये लड़ाई भारत के आत्मा को बचाने की लड़ाई है। और हमारे नेता राहुल गांधी कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक जो भारत जोड़ो यात्रा लेकर निकले, उसका एक ही पैगाम था, भारत को जोड़ने का, दिलों को जोड़ने का, मोहब्बत की बात करने का। इसी प्यार और मोहब्बत का संदेश और पैगाम लेकर मैं आपके बीच में यहां पर उपस्थित रहा हूं। साथियों, ये देश जवाहरलाल नेहरू का है, मौलाना आजाद का है, शहीद आजम भगत सिंह का है, बाबा साहब अंबेडकर का है और रामास्वामी पेरियार का ये देश है। और मुझे उम्मीद है कि संकट का समय है, काले बादल छाए हैं, लेकिन हम तमाम लोग साथ में मिलकर लड़ेंगे, तमाम लोग साथ में मिलकर इंकलाब जिंदाबाद का नारा बुलंद करेंगे, तो मुझे पूरा यकीन है हम लोग इस लड़ाई को जीत पाएंगे। साथियों, ये आरएसएस और BJP के लोग जो हमारी कौमी एकता के ऊपर, हमारे संविधान के ऊपर हमला किया है, वो असलियत में बहुत कमजोर लोग हैं। आरएसएस और BJP के लोग या उनके बाप भी कभी स्वतंत्रता के आंदोलन में पार्टिसिपेट नहीं किए थे। कभी ये लोग भारत के संविधान का सम्मान नहीं किए, कभी ये लोग हमारे तिरंगे के राष्ट्रध्वज का भी सम्मान नहीं किए। तो उनकी कोई औकात नहीं है कि हमारे देश को और हमको राष्ट्र प्रेम क्या है ये लोग हमको सिखाए, ये उनकी कोई औकात नहीं है। साथियों, मैं आज केवल इतना कहना चाहता हूं TAMILNADU की इस धरती से कि हम तमाम लोग, वो किसान हो, वो मजदूर हो, दलित, आदिवासी, ओबीसी, मुस्लिम, किसान, मजदूर, बेरोजगार युवा, हम तमाम लोग साथ में मिलकर जाति और धर्म से ऊपर उठकर भारत के संविधान को अपनी आंखों के सामने रखकर यदि संकल्प करें तो TAMILNADU में भी इनके जीतेगा, केरला में भी हम लोग जीतेंगे और 2024 में भी हम लोग मोदी को हरा के दिखाएंगे, आरएसएस और भाजपा को हरा के दिखाएंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी बात को यहां खत्म करता हूं। आखिर में इतना कहना चाहूंगा कि पूरे देश के अंदर एक भयंकर जो कम्युनल माहौल खड़ा किया है, उसके खिलाफ संविधान में मानने वाले बहुत से लोग हैं, कौमी एकता में मानने वाले, प्यार और मोहब्बत का पैगाम देने वाले भी बहुत लोग हैं। इन तमाम लोगों को साथ में आकर आने वाले दिनों में छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, जहां पर भी इलेक्शन है वहां पर हम तमाम लोगों को साथ में मिलकर जाना चाहिए और वहां पर भी हम लोग BJP और आरएसएस को हराएंगे तो 2024 का रास्ता भी खुलेगा। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। जय भीम, जय भारत, इंकलाब जिंदाबाद।